तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं salman khan के बारे में। तो salman khan के घर के ऊपर गन शॉट्स फायर किए गए थे एंड इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लिया, चलिए मैं आप लोग को बताता हूं। वेल गाइस, कल अचानक से ये वाला शॉकिंग news आ गया कि दो गनमैन salman khan के अपार्टमेंट के ऊपर फायरिंग कर दिए थे। करीब सुबह पांच बजे के आसपास ये हुआ था। पुलिस ने कंफर्म कर दिया है कि नो वन वाज इंजर्ड, कुछ इंजरीज वगैरह नहीं हुए and the case has been registered. But इस इंसिडेंट के पीछे हाथ किसका है, कौन रिस्पॉन्सिबिलिटी लिए? बहुत सारे लोग गेस कर रहे थे कि बिश्नोई गैंग का हाथ इसके पीछे हो सकता है and they were absolutely correct. Lawrence Bishnoi के भाई इसके पीछे अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी लिए। उन्होंने बोला कि ये बस एक वार्निंग था and this is the first and last warning, आगे और भी एक्सट्रीम स्टेप्स लिए जाएंगे। बट एनीवेज, चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले Sourav Joshi एंड प्रिया धापा के बारे में। तो क्या Sourav Joshi एंड प्रिया धापा का शादी होने वाला है? वेल गाइस, कल अचानक से Sourav Joshi ये पोस्ट करके सबको सरप्राइज कर दिए, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि वो एंड प्रिया धापा खड़े हुए हैं एंड पीछे हार्ट में लिखा हुआ है will you marry me, और इस फोटो के कैप्शन में उन्होंने लिखा था फाइनली। तो लोग सब लोग गेस करने लगे यार कि इनका शादी होने वाला है एंड बहुत सारे यूट्यूबर्स कांग्रेचुलेशंस दिए अपने तरफ से। आप देख सकते हो पूरा कमेंट सेक्शन भरा हुआ है। बट then again कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं कि भाई प्रैंक हो सकता है या फिर म्यूजिक वीडियो के लिए हो सकता है। I think वो होने का चांसेस थोड़ा सा कम है क्योंकि वो सारे यूट्यूबर्स को thank you thank you reply कर रहे हैं। बाकी वो इसके ऊपर व्लॉग अपलोड कर देंगे, मैं आप लोगों को बता दूंगा एग्जैक्टली क्या सीन है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले Thugesh एंड मनीषा रानी के बारे में। तो Thugesh को मनीषा के साथ कोलैब करने के लिए थोड़ा सा हेट मिल रहा था एंड इस पर वो अपना रिएक्शन दिए। जहां गाइस रिसेंटली वो लोग एक साथ मिले थे, मनीषा के चैनल पे व्लॉग भी आया था एंड वो लोग एक रील भी अपलोड किए थे which has over 17 million views. But कुछ लोग इस चीज को लेकर Thugesh को क्रिटिसाइज कर रहे थे एंड आप खुद देख लीजिए वो रिस्पॉन्ड करते हुए क्या बोले।
Thugesh भाई, वो रील आपकी बाकी रील से कुछ अलग नहीं था, उसमें कोई कुछ अलग नहीं था।
अलग यही था, उसमें पंद्रह मिलियन व्यूज आए थे।
हाँ, लेकिन जिस साउंड इफेक्ट को रोस्ट करते थे उसी साउंड इफेक्ट पे वीडियो बना दी।
मैं अभी नया हूं इस दुनिया में।
मैं अभी नया हूँ इस दुनिया में।
एटलीस्ट हंसाने के लिए फेक साउंड इफेक्ट तो नहीं डालता।
Thugesh <coughs> Thugesh <coughs> बहुत सारे लोग ये कोलैब को हेट भी दे रहे बोल के कि ये ये क्या कोलैब है, ये क्या, ये क्यों, ये क्यों, ये क्या हुआ, स्टैंडर्ड इसका स्टैंडर्ड कम, उसका स्टैंडर्ड कम। स्टैंडर्ड दिखाने के लिए सिर्फ वो रील के व्यूज ही काफी है। एंड एक कोलैब एक कोलैब होता है। तो I don't think इस कोलैब में किसी को भी हेट देना चाहिए, मनीषा को या Thugesh को। हालांकि मैं Thugesh नहीं हूँ, मैं खबरेश हूँ, लेकिन फिर भी मैं बोलता हूँ कि Thugesh को भी हेट नहीं देना चाहिए इसमें।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं elvish yadav एंड shehnaaz gill के बारे में। तो क्या elvish yadav एंड shehnaaz gill के बीच में कुछ चल रहा है? वेल, इन स्पेकुलेशंस के ऊपर elvish अपना रिएक्शन दिए। हुआ क्या कि रिसेंटली वो लोग ये रील अपलोड किए थे एंड इस रील को देखकर कुछ फैंस लोग स्पेकुलेट करने लगे कि इन दोनों के बीच में कुछ चल रहा है क्या। वेल, इस चीज को फुल्ली क्लैरिफाई करते हुए elvish yadav अपने व्लॉग में ये बोले।
एक चीज ना समझो, इंपॉर्टेंट बात है, सीरियसनेस वाली बात भी। मेरा नाम यार जो भी मेरे साथ लड़की दिखती है पब्लिक जोड़ देती है।
अच्छा, शहनाज वगैरह के साथ?
शहनाज के साथ भी जोड़ने लग गए। जैसे मेरी म्यूजिक कोलैबोरेशन वीडियो आई, उसके बाद शहनाज के साथ मेरा नाम जोड़ दिया। मत करो यार ऐसे भाई। Shehnaaz is very good friend of mine, she is अलग एंड your Punjab वाली भाभी इज अलग।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले angry rantman के बारे में। तो angry rantman के पेरेंट्स की तरफ से उनका हेल्थ अपडेट आया। जी हाँ गाइस, मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में बताया था कि इनका ओपन हार्ट सर्जरी हुआ था। इन कुछ ऐसे रूमर्स फैल रहे थे कि उनका हेल्थ कंडीशन बहुत ज्यादा क्रिटिकल है। वेल, फाइनली उनके पेरेंट्स की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट आया। उन्होंने उनके चैनल पे ये पोस्ट करके बोला, health update, he is in a really critical situation with life saving support system, pray for a faster recovery, yours faithfully Soumyadeep Saha. And guys we all are praying for his speedy recovery. वो सालों से हम लोग को बहुत एंटरटेन किए हैं, हम लोग उनके लिए इतना तो कर ही सकते हैं। Let's all pray for him. तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले एक आदमी के शॉकिंग वीडियो के बारे में जिसको देखकर आप बिलीव नहीं करोगे कि आप क्या देख रहे हो। जी हाँ गाइस, नागपुर से ये वाला वीडियो जा रहा है एंड इसका अनसेंसर्ड वर्जन तो मैं बिल्कुल भी नहीं दिखा सकता हूं। But what happened is what happened is कि रात को अप्रोक्सीमेटली दो बजे के आसपास ये आदमी स्कूटी चला रहे थे without wearing any clothes, like literally वो एक भी क्लोथिंग आइटम नहीं पहने, वो पूरे नेकेड है। पुलिस इसके ऊपर रिएक्ट करते हुए स्टेटमेंट दिए कि उनको रात को एक कॉलर की तरफ से कॉल आया था कि ऐसा कुछ चल रहा है एंड वो फटाक से जाकर वो आदमी को पकड़े। टर्न्स आउट कि he was a 35 year old man and वो बहुत ही अनयूजुअल वे में बिहेव कर रहे थे, मतलब क्वेश्चंस को ठीक से आंसर नहीं कर पा रहे थे। तो जब उनके घर में कॉल लगाया गया तो उनके पेरेंट्स से पता चला कि he has some mental issues. तो पुलिस ने उनके अगेंस्ट केस रजिस्टर कर लिया एंड जो भी नेसेसरी स्टेप्स होगा वो लिया जाएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं MS Dhoni के बारे में। तो MS Dhoni at the age of 42 IPL history create कर दिए। जहां गाइस कल था चेन्नई वर्सेस मुंबई का मैच और उसमें MS Dhoni सिर्फ चार बॉल्स खेले लास्ट में एंड चार बॉल में उन्होंने पूरा धमाल मचा दिया। वो hardik pandya को फेस कर रहे थे एंड वो कंसेक्यूटिवली तीन छक्के लगाए और फोर्थ बॉल में डबल स्कोर किए एंड इस चीज की वजह से he became the first ever Indian batter in IPL जो कि अपने इनिंग्स के पहले ही तीन बॉल्स में तीन लगातार छक्के लगाए। मतलब कि at the age of 42 भी वो हिस्ट्री क्रिएट कर रहे हैं यार। एंड गेस what guys, यही 20 रन्स मुंबई को बहुत महंगा पड़ गया क्योंकि वो ये मैच को 20 रन से ही हारे। एंड सीएसके के कैप्टन ऋतुराज गायकवाड़ भी इस चीज के बारे में बात किए। उनसे जब क्वेश्चन पूछा गया कि what was the game changing moment, उन्होंने रिप्लाई किया कि that young wicket keeper hitting three sixes in the final over and वो स्माइल किए। इनफैक्ट उनके ऑपोजिशन कैप्टन hardik pandya भी MS Dhoni के बारे में बात करते हुए बोले कि CSK bowled really well, there is a man behind the stumps जो कि बताते हैं कि एग्जैक्टली क्या करना है। बट या guys, not only MS Dhoni, Rohit Sharma की तरफ से भी एक बहुत ही स्पेक्टेकुलर इनिंग्स आया। वो कल एक सेंचुरी हिट किए, he scored 105 off 63 balls. And yeah guys, Mumbai को 207 चेस करना था and he was kind of the only lone warrior. वो अकेले 105 रन्स बनाए with a strike rate of 166 and rest of the batters सिर्फ 74 रन्स बना पाए at the strike rate of 129। और भाई ऐसा हिस्ट्री में पहला बार हुआ है जब rohit sharma चेस करते वक्त not out रहे एंड तक, बट स्टिल उनका टीम हार गया। तो ये कितना रेयर चीज है एंड वो कितना हार्ड ट्राई किए आप समझ ही सकते हो। एंड दूसरी तरफ मुंबई इंडियंस के कैप्टन hardik pandya को फिर से बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म मिला इस बार उनके परफॉर्मेंस के लिए, क्योंकि विद the ball उनके तरफ से बहुत ही एवरेज परफॉर्मेंस आया, वो थ्री ओवर्स में 43 रन पिटाए एंड टू विकेट्स लिए एंड विद the bat वो छह बॉल्स में खाली टू रन स्कोर किए। बाकी not only this, IPL में एक और हिस्ट्री क्रिएट किया गया ऑफ the loudest cheer. जहां गाइस वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में ये मैच हुआ था एंड जब ये मैच स्टार्ट हुआ था एंड रहाणे का जब विकेट गिरा था तब 131 डेसिबल्स का साउंड को रिकॉर्ड किया गया था, which is the highest cheer ever. Starting में तो मुंबई के फैंस पूरा लाउड चीयर किए, बट मैच के एंड में सीएसके के फैंस का जोश बहुत हाई था एंड जब वो स्टेडियम लीव कर रहे थे आप खुद वहां से माहौल देख लो। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर पैट कमिंस के बारे में। तो पैट कमिंस ने सारे इंडियंस के ऊपर जले पे नमक डाल दिया यार। वेल गाइस बेसिकली वो अपने इंस्टाग्राम में क्यू एंड ए सेशन रखे थे एंड किसी ने उनसे ये सवाल पूछा favourite memory in India, and नीचे उन्होंने Australia world cup winning moment को शेयर किया। तो वही इंडियन फैंस बोल रहे हैं यार प्लीज ऐसे जले पे नमक मत डालो यार, अभी तक दर्द होता है, बहुत महीने पार हो चुके हैं बट अभी तक सब लोग को याद है यार। बट यार चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं हार्दिक पांड्या एंड कृणाल पांड्या के स्टेप ब्रदर के केस के बारे में। तो गाइस मैंने आप लोगों को बताया था कि हार्दिक एंड कृणाल पांड्या का जो स्टेप ब्रदर है वैभव, उनको अरेस्ट कर लिया गया एक फ्रॉड केस के ऊपर और 4.3 करोड़ रुपीस। अपेरेंटली ये तीनों भाइयों का कुछ बिजनेस था एंड वो कुछ बीच में घोटाला कर रहे थे एंड इसीलिए ही वाज अरेस्टेड। वेल इस केस से रिलेटेड एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया है कि अपेरेंटली जब हार्दिक एंड कृणाल पांड्या को पता चला था कि ये कुछ घोटाला चल रहा है एंड वो कन्फ्रंट किए थे वैभव को जाकर इसको लेकर, तो उनके तरफ से ब्लैकमेल किया जा रहा था। एलिजेडली वैभव थ्रेटन कर रहे थे उन लोगों को कि मैं तुम्हारे रेपुटेशन को खराब कर दूंगा तुम्हारे मॉफ्ड फोटोज एंड वीडियोस को लीक करके। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं जॉस बटलर एंड शाहरुख खान के बारे में। तो राजस्थान रॉयल्स के प्लेयर जॉस बटलर रिएक्ट किए शाहरुख खान के ऊपर। जहां गाइस बेसिकली उनका एक क्यू एंड ए सेशन चल रहा था एंड ट्रेंट बोल्ट उनसे ये सवाल पूछे, one Bollywood actor who could play your biopic, तो उन्होंने जवाब दिया शाहरुख खान। एंड ट्रेंट बोल्ट भी फिर आगे से बोले या we love Shahrukh Khan. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं देसी हसबुल्ला के बारे में। जहां गाइस एक देसी हसबुल्ला का वीडियो काफी ज्यादा वायरल जा रहा है, आप खुद ये क्लिप देख लो।
देखेगा देसी हसबुल्ला तू कहाँ गया था?
चौक पर।
कथी करे?
चाय पिए।
फिर चलो।
ठीक है चला दू ए हाँ एक खुल गो दुनू दुकान में।
ए दो गो चाय पी गया। और दर्शकों को नहीं चाय पिलाया बताओ, सुबह सुबह अकेले जाके चाय पी के चला है।
इंडिया हसबुल्ला के जो बिगेस्ट फैन पेज है वो इसको शेयर करते हुए लिखे ब्रदर what is this. तो चलिए आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक बिजनेसमैन के बारे में जो कि अपने पूरे लाइफ सेविंग्स 200 करोड़ को डोनेट कर दिए। जहां गाइस गुजरात से वाला स्टोरी आ रहा है कि एक बिजनेसमैन अपने पूरे properties and life time income को डोनेट कर दिया एंड वो एक मॉन्क बन गए, उन्होंने जैन दीक्षा ले लिया। एंड not only him, उनकी जो वाइफ है वो भी मॉन्क बनने वाली है और उनका एक बेटा और एक बेटी थी जो कि दो साल पहले ऑलरेडी एक मॉन्क बन चुके थे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं यूपी से एक शॉकिंग स्टोरी के बारे में। तो गाइस एक शॉपकीपर और कस्टमर के बीच में पचास रुपए को लेकर इतना ज्यादा आर्ग्यूमेंट हो गया कि वो कस्टमर ने शॉपकीपर के फिंगर्स को काट दिया। बेसिकली एक कस्टमर गए थे उनके दुकान में फ्रॉक वगैरह कुछ खरीदने, वो खरीदे हुए फ्रॉक को रिटर्न कर रहे थे एंड बड़े साइज को मांगे, तो उस चीज के लिए शॉपकीपर उनसे फिफ्टी रुपीज एक्स्ट्रा मांगे, जिसको लेकर आर्ग्यूमेंट हो गया एंड वो customer bit his finger. So या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आकिब भाई ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, देन मिस्टर जादू ने भी कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, देन मिथ प्लेज ने कंप्लीट कर चुके हैं one million subscribers, then flying beast ने कंप्लीट कर चुके हैं nine million subscribers and finally ungraduate gamer ने कंप्लीट कर चुके हैं ten million subscribers. So many many congratulations to all of them. तो चलिए अब कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले हैं तीन प्राइम बॉटल्स के बारे में जो कि 1.3 करोड़ में बिके। Literally guys KSI and Logan Paul के प्राइम कंपनी के बारे में आप जानते ही होंगे, उनके कंपनी के लिमिटेड एडिशन तीन प्राइम बॉटल्स बिके फॉर 1.3 करोड़। ऐसा क्यों, चलिए मैं आप लोगों को बताता हूं। बेसिकली जनवरी में फोर्टनाइट में एक इवेंट हुआ था रेड वर्सेस ब्लू करके, जहां पर प्लेयर्स लोग को बोल दिया गया था कि सब लोग यहां पर बैटल करो and at the end of the tournament जो कि नंबर वन स्पॉट में रहेंगे उनको limited edition prime merchandise and limited edition bottles मिलेंगे। तो यही से ये बॉटल सेल हुआ फॉर 1.3 करोड़ भाई इन ऑक्शन। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले mrbeast के बारे में। mrbeast बन चुके हैं द थर्ड बिगेस्ट टिकटॉकर। जहां गाइस यूट्यूब में तो वो नंबर वन क्रिएटर ऑलरेडी है ही, बट टिकटॉक में भी वो डोमिनेट कर रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हो ही completed 94 million followers and he became the third biggest creator on TikTok. तो या तो चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। न्यूज सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ न्यूज भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। तो ऐसा सपोर्ट करते रहना, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.